इस वीडियो में हम लोगे डिस्कुस करेंगे कि 10 inverse x plus 10 inverse y is equal to 10 inverse x plus y upon 1 minus xy होता है और यह 5 plus 10 inverse x plus y upon 1 minus xy होता है यह x greater than 0, y greater than 0 और xy greater than 1 और minus 5 plus 10 inverse x plus y upon 1 minus xy होता है अगर x less than 0 हो, y less than 0 हो, यह x y greater than 1 तो इसको हम कैसे प्रूव करेंगे तो बहुत दिनों से इस्टेंट्स कोल दाएंगे इनको हम कैसे प्रूव करेंगे तो हम लोग आते हैं इसको one by one कैसे प्रूव करेंगे यह हम लोग दे लिए ठीक है तो मैं पहला case लेंगे लागे कि 10 inverse x plus 10 inverse y is equal to 10 inverse x plus y upon 1 minus xy if xy is less than 1 यह हमें प्रूव करेंगे तो इसको प्रूव करने के लिए देखेंगे तो इस वीडियो को पूरा देखेंगा सब्सक्राओ क्लिर क्या टीकर लिए के लिए अवीड़ करेंगे हम कि आप देखेंगे लाग लिए कल लागे लागे आप लेटे हैं आब लेटेखेंगे लागे में तो कि 6 ली और y is equal to tan β अब अगर हम इस फामुले को लगाएं तो इस फामुले को हम लोग जानते हैं कि ये tan अलफा प्लस tan β अगर हम इसका मतर यह हुआ है कि tan अलफा प्लस बीटा इस एकुल तो x फ्लस y अपन वन माइनस xy तो चोगी देख सकते हैं tan अलफा की जेगा हम ने एक्स लिब दिया हमें पता है कि मालनी ज और यह x y less than हो, देखिंख ये चारों case के लिए true हो देखिंग ये चारों case के विए true हो, x less than zero हो, y less than zero हो, लेकिन जो x y है that should be less than one, तीसरा case अगर x greater than zero है, y less than zero है और x y less than one, पोर्ट केस अगर x 0 है और y 0 है और x y 1 है ये चारों केस के लिए हमारा पुपला एक ही तो हम लोग इस केस को डिसक्स करने जा रहा है ये वाले केस को और इसकी साहदा से बाकि आप 3 पर सकते हैं ठीक है तो हम लोग one by one को डिसक्स करने जा रहा है तो आप देख सकते हैं पहला केस कि अगर x greater than 0 हो y greater than 0 हो और x y less than 1 हो इससे ये साहद होता है कि जो tan alpha plus beta है which is equal to x plus y upon 1 minus x y ये greater than 0 ठीक है अब यहां पर देखिएगा कि हमें पता है कि अगर x greater than 0 है x greater than 0 है ठीक है तो आप देखिएगा अगर x greater than 0 है जो alpha होगा वो किसके बीच में लाई करेगा जीरो से पाई वैटो के बीच में अब यहां पर y भी अगर greater than 0 है तो बीटा भी किसके बीच में लाई करेगा जीरो से पाई वैटो के बीच में लाई करेगा जीरो से पाई के बीच में लाई करेगा अब यहां पर देखिएगा कि alpha plus beta 0 से पाई के बीच में लाई करेगा और यह कहा 10 will be greater than 0 तो इसका मतब है कि इससे ये साफ जायर होता है कि अल्पा प्लस बीटा इसको हम अगर जान से अगर देखें इस एक्वेशन को कर अगर अगर जान से देखें तो इसे ये बाश फ़रित होती है कि अल्पा फ्लस बीटा यहां से लेकिखे है इसका मतलब 0 से 5 by 2 के बीच में यह positive होगा क्योंकि यह positive होगा तो अब हमें पता है कि अगर alpha प्रस beta 0 से 5 by 2 के बीच में होगा तो हम इसका inverse लिख सकते हैं कि alpha प्रस beta is equal to 10 inverse x plus y upon 1 minus xy तो हमें यहां पर alpha के वाइड़ो आपकर दोका 10 inverse x plus 10 inverse y तो कहने का मतलब है कि इन चारो case के लिए यह हमारा प्रस इसी तरीके से हम बाकित्या किनो case के लिए भी डिसक्स कर सकते हैं तो यह आपको पता होना चाहिए यह inverse हम तब ही डिए सकते हैं तो हम यह सावित करते हैं कि यह जो alpha प्रस beta है वो minus pi by 2 से pi by 2 के पीछ में लाइक कर रहा है इसलिए हम इसको inverse के रूप में लिख सकते हैं तो हम लोग आते हैं second one second क्या बोलता है के tan inverse x plus tan inverse y is equal to pi plus tan inverse x plus y upon 1 minus xy if x is greater than 0 y is greater than 0 and xy is greater than 1 तो ऐसे कि इसके लिए हम लोग कैसे को कैसे solve करेंगे तो फिर समने लिए let alpha is equal to tan inverse x तो इससे यह पता चलता है च्योकि x greater than 0 दे रखा है यहां बर इसका मतलब यह है कि alpha जो यह जो से pi by 2 के पीछ में लाइक करता है similarly beta is equal to 10 inverse y ले लिए है इससे यह भी पता चलता है कि जो beta है वो 0 से pi by 2 के पीछ में लाइक करता है तो दोनों को अगर हम अगर मैं दोनों को add कर दूँ तो यहां में दिखाए दे रहा है कि alpha plus beta 0 से pi के पीछ में लाइक करता है ठीक है तो हम दोग क्या करने जाले है तो हम दोग निकालने जाले है देखे x is equal to tan alpha and y is equal to tan beta तो हमारा tan alpha plus beta का जो फामुला होगा वो क्या होगा देखेगा tan alpha plus tan beta upon 1 minus tan alpha tan beta यानि यह है x plus y upon 1 minus x का क्यों परागा अब आप इहां पर देखेगा कि x तो positive है x positive है y positive है x positive है y positive है x y 1 से बड़ा है तो यह less than 0 हो तो अगर यह less than 0 है इससे यह थाविक होता है कि जो alpha plus beta है यह लाइन निवीरमें पाइटल तो, पाइटल यह तो, यह tan alpha plus beta लेकिन हम इसमझते इस बात किया है कि alpha plus beta जब तक minus pi by 2 से pi by 2 की mean में light नहीं करें तो हम दोंने क्या किया कि इसको इसमें हमने यह कर दिया इसका मतर यह हुआ यह minus pi by 2 हो गया less than alpha plus beta minus pi is less than g अब आग दिखे इस equation को मैं ऐसे नहीं सकता था 10 of, 10 of, 10 of, 10 of, 10 of, इसको मैं ऐसे लिखता हूँ, minus of 10 pi minus alpha plus beta क्या मैं इसे लिख सकता हूँ, देखेगा, x plus y upon minus xy, क्योंकि हमें पता है इसको मतर यह हुआ कि alpha plus beta minus pi can be written as tan inverse x plus y upon 1 minus xy, इसको मतर यह हुआ कि alpha plus beta is equal to pi plus tan inverse x plus y upon 1 minus xy, इसको मैंने अपने अपने तरह से आपको पता दिया है, similarly इसको तीसरा वाला पार्ट है, आपको इसको कर सकते हैं, अगर आपको इसना कोई थिकात आती है, तो मुझे बताईएगा, और फिर से वीडियो बनाता है, देखेगा आपको झाला आपको जो बनाता है, तेखेगे जाएगा, तेखेगे अगाने में तेखेगा